हेलो फ्रेंड्स, मैं Jyoti Bhati सेहत और स्वास्थ्य चैनल पर आपका स्वागत करती हूँ। यदि आपने मेरे सेहत और स्वास्थ्य चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल बटन पर भी क्लिक करें मेरी हेल्थ और ब्यूटी से रिलेटेड वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। दोस्तों, हर कोई सुंदर दिखने के लिए चेहरे को साफ करता है, लेकिन अक्सर लोग अपनी गर्दन को अनदेखा कर देते हैं। बढ़ते पोल्यूशन का असर चेहरे के साथ साथ गर्दन पर भी देखने को मिलता है। बिजी होने के कारण आप भी गर्दन पर ध्यान नहीं दे पाते। गर्दन पर धूल मिट्टी की परत जमने से गर्दन का रंग काला पड़ने लगता है। सुंदर दिखने के लिए चेहरे के साथ साथ गर्दन का भी अहम रोल होता है। आज मैं आपको गर्दन को साफ और सुंदर बनाने के लिए तीन आसान से स्टेप्स बताऊंगी। हमारा फर्स्ट स्टेप है स्टीमिंग। गर्दन की मैल को साफ करने के लिए सबसे पहले उसे स्टीमिंग दें। इसके लिए एक तौली को गर्म पानी में डिप करके निचोड़ लें। इसके बाद इसे गर्दन पर लपेट कर पाँच मिनट के लिए छोड़ दें। इससे आपकी स्किन को नमी मिलेगी और बंद पोर्स भी खुल जाएंगे। सेकंड स्टेप है स्क्रबिंग। स्क्रबिंग करने के लिए एक बाउल में एक चम्मच नमक, एक चम्मच बेकिंग सोडा और एक चम्मच कोकोनट ऑयल डालकर अच्छे से मिक्स कर लें। इस मिक्सचर को गर्दन पर लगाकर हल्के हाथों से पाँच मिनट तक मसाज करें। इससे गर्दन पर जमी मैल और डेड स्किन निकल जाएगी। हमारा थर्ड स्टेप है वाइटनिंग पैक। इस पैक को बनाने के लिए एक बाउल लेकर इसमें एक चम्मच चंदन पाउडर, एक चम्मच मुल्तानी मिट्टी, एक चम्मच नींबू का रस और हाफ कप कच्चे दूध को डालकर अच्छी तरह से मिला लें। मिलाने के बाद इस पैक को गर्दन पर लगाकर 10 मिनट के लिए छोड़ दें और 10 मिनट बाद गर्दन को पानी से धो लें। यह पैक नेचुरल ब्लीचिंग की तरह काम करता है। इससे गर्दन की त्वचा साफ होकर निखर जाएगी। तो फ्रेंड्स, ये थे काली गर्दन को गोरा और चमकदार बनाने के लिए आसान से स्टेप्स। वीडियो बेनिफिशियल लगी है तो प्लीज़ लाइक व शेयर करें। Thanks for watching my video.